वेल्सम गाइज, आई होप याडिंग वैल, आई वीर, वेलकम टेश्ट अलोग फैमली, तो कैसे हो मेरे दोस्तों, मैं आसा करता हूँ, शांदर तरीके सा आप लोग अपनी लाइफ को इंजोई कर रहे हो, अपनी सेथ, फैमली और पैके थान का आप फिच्चे से रख रहे ह तो नए सब्ता की स्टार्ट करेंगे एक नए जोश के साथ में, और जोश इतना हाई होना चेहेगी, पूरे सब्ता आप लोग का बना रहे, कहने का मतलब यहां पर यह कि जितने जोस में आप लोग पढ़ाई को स्टार्टिंग के दिन में आप लोग वीक के लेकर चलोगे पूरे एनरजी आप लोगी मेंटेन रहेगी पूरे सक्ता में तो इसलिए फुल एनरजी फुल जोस के साथ में आप लोग को अपनी पढ़ाई को आगे लेकर चलना है बड़ी ही प्यारी बहुत शांदार बाते बोलेगी है क्या बोला गया है समझ लेते हैं ठुकरा दिया जिन होने मुझे मेरा वक्त देखकर कसम खाता हूं ऐसा वक्त लाऊंगा कि मिलना पड़ेगा मुझे से वक्त लेकर जिन्दगी में अगर आप लोग अपने समय को इंपोर्टेंस देना स्टार्ट कर दोगे आप लोग अपने टाइम पर फोकल देना स्टार्ट कर दोगे तो आप लोग समझ पाओगे कि आज की डेट में मोरनिं में उठता है तो आप पास में 86000 400 second होती है अगर आप लोग morning में थुड़़ सा लेट उठ गे यानि के मालिज आप लोगों किसी ने morning में 86400 उठी और आप लोग की उसमें से 400 उपे कहतम होगे ठीक है तो क्या आप लोग 86000 जो हैं उनको भी फैंक दोगे कि नहीं खराब होगे तो यह मेरे किसी काम के नहीं है कभी नहीं फैंक होगे आप लोग उनको और अच्छे सिंवा कर रखोगे तो अगर किसी दिन आप लोग मोरनिंग में जैसे की 86400 सेकिंड आप लोगों मिले हैं 400 सेकिंड अगर आप लोग जिन्दगी में से किसी ने काट ली दिक्कत होगी बीमार थे उठे नहीं कुछ और दिक्कत होगी तो क्या 86,000 जो सेकिंड बची हुई है उनको भी आप लोग बर्बाद करोगे नहीं अगर आप लोग इनको बरबात करोगे तो ये कैसी चीज़ होती है कभी रिपीट नहीं होती है जिन्दगी में कितना भी हमीर कोई इंसान क्यों नहीं धरती पर किसी हमपानी टाटा बिल्ला किसी का नाम आप लोग ले लो उसको भी 24 आर ही मिलते हैं और आपको भी 24 आर ही मिलते हैं तो इंट्रेस्टिंग चेज़ यहां पर ये हैं कि हर एक इंसान को 24 गंटे मिल रहे हैं इंसान पता भी नहीं नीए उसको 24 गंटे का चले जाते हैं तो यहार जिंदगी में आप लोग को देखना पड़ेगा कि आप लोगे 24 गंटे कहा परें आप लोग को identify करना पड़ेगा और अगर एक बार आप लोग ने इन 24 गंटुक identify कर लिया इन seconds को आप लोग ने identify कर लिया तो फिर आप लोग को पता रहेगा आप लोग की time की कीमत के है और जिस दिन आप लोगों ने time के कीमत समझ ली उस दिन समय जो है वो आप लोगी कीमत करेगा यानिके हर एक इंसान इस society में आप लोगी कीमत करना है श्टार्ट कर देगा तो अब आप लोगों को सोच रहे हैं कि आप लोगो time को ज़दे importance देनी है या फिर किसी और चीज़ कर ददे importance देनी है उसी के इसार से आप लोगी कीमत decide होगी society में कि आप लोगो society कितनी importance देगी सबसे पहले तो यार सोरी देखो वीडियो जो है वो थोड़ी सी late हो गई क्योंकि Sunday था तो पड़ा बाहर बाहर की काम भी पढ़ जाता है किसारी तो उसकी वेसे हलकास आप लोगो यह late देखने को मिल रही है पर कोई नहीं अच्छे से enjoy कीज़ेगा वीडियो को end तक पूरे detail में शांदार तरीके से एस तरीके से पढ़ाऊंगा कि आप लोग किसी भी एक्जाम की त्यारी कर रहे हैं एक अंदर आप लोग कोई confusion देखने को मिलेगा basic background information के साथ में तो current affair में होता है यह aesthetic plus current आप लोग को यहाँ पर देखने को मिलता है तो अच्छे से वीडियो को end तक आप लोग को enjoy करना है सारी बाते बताऊंगा detail में बताऊंगा और Sunday वारा lecture जिस किसी ने नहीं देखा है जुरूर देखना क्योंकि revision नहीं था कई सारे बच्चे revision के चक्कर में छोड़ दिया गरते थे ठीक है तो revision तो आप लोग एक बार को खुद भी कर लोगे पर लेकिन अगर proper lecture आप लोगो मिलता रहेगा तो कम से कम आप लोगे पास में revision करने का material हैगा revision के चक्कर में बता चला मैंने बहुत सारे topics ने हैं वो बच गए तो इसलिए हमेसा कोसिस किया गरो कि कुछ चीज़े आप लोगों के ही काम आने है आप लोग को अगर revision एक अपने आप से आप लोग पढ़कर करोगे तो एक्जाम में आप लोग उसको recall कर पाओगे ठीक है तो एक्जाम में recall कर पाओगे तो आप लोग चीज़ों को अच्छे से याद कर पाओगे जोगी examination hall में मैं नहीं बैठ होंगा आप तो recalling power आप लोग की तभी बढ़ेगी जब आप लोग चीज़े ठंग से understand करकर अपने आप से revision करोगे अपने आप से revision करो काफी अच्छे से चीज़े अच्छे से understand करोगे और फिर exam में वोग चीज़े याद भी आएगी अगर मैं याद दिला रहूँ आप लोग को यहाँ पर बार-बार चीज़े lecture के अंदर में तो examination hall में तो मैं बैठ होगा नहीं आकर तो आप लोगो खुद से भी अपनी habit ऐसी बनानी पड़ेगी तो हमेशा दूसरों के उपर dependent मत रहा करो थोड़ा सा अपने ले भी हाथ पैर मारो क्योंकि मैं आप लोग को चलना सिखा सकता हूँ पर दोड़ना आप लोग को अपने ही कदमों पर पड़ेगा ये बात ध्यान रखना हमेशा क्योंकि किसी के कंदे पर हाथ रखकर इंसान कभी दोड़ नहीं सकता तो ये बात अपने गांट बान लेना आप लोग अगर reality में exam clear करना चाहते हैं तो अपने आप पर खोगत देओ और अपने revision को अच्छे से लेकर चलो कई सारे बच्चे मुझे repeatedly बोल रहे हैं कि सर कई सारी topics रहते हैं उनको बार-बार repeat कर जाएंगी और नहीं चीज़े छुट जाएंगी तो जो करके जाएगा फिर आप लोग काफी पीछे रह जाओगी तो कम से कब इतनी चीज़े जुरूर कर लो कि कोई आप लोग का topic नहीं चुटे repeat करने में तो मुझे और आसानी है ना मुझे कुछ पढ़ना है ना कुछ बताना है उसी को repeat करता रहूंगा बार-बार तो कोई दिक्कत नहीं रहेगी तो इसलिए हमेशा इंटरनेशनल सोलर अलाइंस के बारे में आप लोग सभी जानते हैं इसको अभी observer status दिया गया एक particular organization के साथ दुआरा observer status ऐसा होता है कि महाँ पर voting दानने की power नहीं होती है आप लोग meeting में participate कर सकते हो ठीक है तो इस तरीके सा आप लोग इसको बोल सकते हो मालेज़े मैं आज केरे में 5-6 member को चुनता हूँ अपनी SLV family से और मैं बोलू कि आज से जो है पूरी SLV family में कहां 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 चल रहा है तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं तो यह हो गया एक तरीके से observer status आप लोग देखोगे सारी सीज़े कहां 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 चल गए पर power नहीं रहेगी आप लोग को voting वगरा उन सब्जी जोगी ठीक है आगे बात करेंगे कि location के बारे में important detail में बात करेंगे बात की जारी हाँ पर Mount Samru के बारे में तो Mount Samru एक वोल कहनो है कहां पर located है इसमें recently अभी 14 के करीब लोगों की जाने गई तो detail में जानेंगे exact location के साथ में और इसी के साथ में important point आप लोग का बन जाता है Elpide Earthquake Belt यह Elpide Earthquake Belt जो है इसमें दुनिया के कितने जो भूकम यानि अर्थक्वेक आते हैं तो यह कई बार आप लोगो पूछ ली आती है ऐसे सी चीजे इसको मिड कॉंटिनेंटल वेक्ट भी बोलते हैं तो detail में दिखाऊंगा कहां पर यह location है कई बार आप लोग को दिखाता हूं तो कम से कम location आप लोग को बता रहेगी ठीक है और आज की रेट में सारे paper English Hindi दोनों देते हैं तो कहां से आप लोग उसको समझोगे तो चाहिए कोई भी चीजे को ना उसको टाइम देना पड़ता है मैं अच्छा नहीं इंगली से अच्छी नहीं है स्टेची नहीं करेंट अच्छा लगने लागेगा सारी चीज अच्छी लगने लगती है बस थोड़ा time दो है तो डिटेल में बात करेंगे इसके बारे में भी सीराज गोपाल चारी जी के बारे में बात करेंगे काफी डिटेल में आप लोग को यहां पर क्या बताना है कि इनको भारत रतन किस एर में दिया गया था यह आप लोग को बताना है यह एडिटर भी थे एक निउस्वेप आप लोग बोल सकते हैं, तो यहाँ पर एक तरीके से कई सारे लोग जो रहते हैं उसको देखते हैं, इसे मालोग एडिटोरिल कई सारे ने देख जा, एक पटिकलर परसन होगा जो देखेगा कहां कहां पर क्या कै चीज़ हैं, सही चल रही हैं नहीं चल रही हैं, तो इस तरीके से वो पार्ट होता है उस सिस्टम का, पर लेकिन न्यूस विपर किस का है, वो दाहिंदू का न्यूस विपर है, तो इस तरीके समझ सकते हैं आप लोग यहाँ पर, इसी के साथ में सीराज गोपाल इस तरीके द्वारा कुछ इस्टैब उठाएगे, तो यह इंपोर्टेंट आटिकल है, रिपेटेड़ी आ रहा है, डेटेले बात करूँगा, सारे आप लोगे दूर हो जाएंगे, यहाँ पर यह बताना है कि किस पैसा कमाते हैं, हेल्थ को बरबाद करकर और फिर पैसा लगाते रहते हैं, उस हेल्थ को ठीक करने में, क्यों ना दोनों में बैलेस मना कर चला जाए, पैसा भी इतना कमाओ कि जिन्दी अच्छे से कर जाए, और हेल्थ को भी इस तरीके से धान रखको कि उसमें पैसा लग सबसे इंपोटेंट बात आप लोगे देखने को मिलेगी हैल्थ को एजुकेशन से पहले रखा गया है जब एक इंसान जो है वह अच्छा हैल्दी होगा उसका दिमाग से होगा तभी तो पढ़ पाएगा वरना पता चला दिमाग से तो बीमार चल रहे हैं पता नहीं क्यों ड चाते हैं तो इंटरनेशनल जो डे है वो इसी मुद्दे के बारें बात करते हैं कि हैल्थ जो है वो काफी इंपोरेंट है और खासकर COVID-19 के चलते तो यह और बी जड़ी ज़्यक्रोंट हो गई हैं तो आप लोगो अवेर्नेस फैलानी है किस तरीगे से हैल्थ सिस्टम को हम देखना पड़ेगा, जो गरीब तबका है, सोसाइटिक उसको भी साथ में लेकर चलना पड़ेगा, अगर हेल्थ के बारे में आप लोग से बात कुरू, important question आप लोग याद रखेगा, जब समिधान के अंदर जाएंगे, साथ वे schedule के अंदर, तीन लिस्ट है, center list है, state list है, और समवर्थी सूची इसको बोलते हैं, तो ये center के द्वारा और ये state के द्वारा, ये दोनों के द्वारा मिलकर काम किया जाता है, अभी theme क्या है, theme कह रहे हैं, leave no one behind, किसी को पीछे नहीं छोड़ना है, when it comes to health, जब health की बात करते हैं, यादि कि जब health के बारे में बात करें, त बात करें, तो किसी को पीछे मत छोड़ो, सबको साथ मिलेकर चलो, invest in health system, invest in education system for all, ताकि सबको education मिल सके, तो कम से कम अगर free नहीं, तो affordable आप लोग education provide करो, ताकि हर 8 बच्चे को education और health की facility मिल सके, और किसी और चीज के ओपर उसको dependent ने रहना पड़े, तो ये कम से कम यहाँ पर चीजे लेकर चलनी पड़ेगी, इसलिए हाँ पर सबसे important बात आप लोग sustainable development goal के अंदर भी जब जाओगी, वैसे तो तीसरा goal है हाँ पर health के बारे बात करते हैं, पर तीसरी के अंदर भी जब आप लोग जाकर बात करोगे 3.8, तो यहाँ पर achieve universal health coverage इसके अंदर भी इसके अगर आप लोगों से health के बारे में पूछने पर आजे होनी केते हैं कि जब जब वो जब तीचर जो है, वो सोचने लेगी कि मजा लेना है बच्चों को थोड़ा सा, तो वो बोलेगा चलिए universal health coverage जो है, वो health के कौन से particular portion में आप लोगो देखने हैं, बोलेगा sustainable development goal के, तो ब traffic में जो accident होते हैं, तो हमारी country में लगभग, आज की date में आप लोगों ने देखा होगा, दुनिया भर के accident होते हैं, और लगभग पांच लाग के करीब accident आप लोगों को देखने को मिलते हैं, और बहुत सारे लोगों की जान जाती है उसकी वेसे, तो ये वाला मुद्द है हाँ पर आजाता है, TV, AIDS, ये सारी जो वीमारी है हाँ पर, वो आप लोगो यहाँ पर देखने को मिलती हैं, तो ये कुछ ऐसे points है, सारे नी डटने हैं, पर लेकिन कुछ-कुछ ऐसी बात हैं, जो पता होना चाहिए, कम से कम आप लोग, जो लोग जिनको नहीं बता है, उनस सारी चीजों को ढंसे, आप लोग को लेकर चलना है, यहाँ कि एक तरीके से, जिस इनसान के पास में पैसा भी नहीं, उसको healthy facility कम से कम मिलनी चाहिए, ये पैसे के ओपर dependent नहीं रहना चाहिए, इसको healthy facility नहीं मिल रही है, और ये कौन करेगा, ये करेगी government, क्यों करेगी government, इ यहाँ पर बात करते हैं एक greater equity की ठीक है एक तरीके से सब को यहाँ पर सही तरीके से सही सेर मिलना चाहिए improve health come out जो होना चाहिए improve होना चाहिए efficient accountable होना चाहिए आपर transparent system होना चाहिए यह नहीं कि पैसे चल रहे है घूस खोरी चल रही हमाँ पर जिसके पास यह पैसा है बस वही ठीक रहेगा बाकि जिसको मरना है मरें अभी COVID-19 के टाइम पर यह हरकत है देखी होगी आप लोग ने जो गरीबों को कुछ मिल नहीं रहाता और अमीर जो हो सारी facility enjoy कर रहे थे इसी के साथ में reduce करना है poverty ताकि गरीबी को मिटा आए जा सके तो उनको भी facility आप लोग प्रोवाड़ करो question भी बन जाए तो confuse आप लोगो नहीं होना है ठीक है आगे चलेंगे हाँ पर जो important मुदा है उसके बारे में समझेगे सबसे पहले मैं आप लोगों से बात करूँगा UN Journal Assembly के बारे में UN Journal Assembly एक ऐसी बोड़ी है जिसमें all over world में total मिलाकर 193 member आप लोगो देखने को मिलेगी तो यह 193 member जो है यह लगभग आप लोगो नजर आएंगे कि सारे बड़े-बड़े मुद्दों पर बात करते हैं तो फिर यहाँ पर International Solar Alliance वाला मुद्दा कैसे बच जाता है इससे तो इसी के चलते हैं इनके दोरा इस मुद्दिर जो पर Alliance और वहाँ पर बेसिकली अभी आज की डेट में अगर बात करें और भी बहुत सारी organization आप लोगो देखने को मिलेगी बात करते हैं पहले क्या क्या बाते की जा रही है आज की डेट में अगर बात करें वैल डिपाइन को पर जो एक तरीके से Alliance है और United Nation है तो इससे फाइदा क्या देखने को मिलेगा आज की डेट में सब जो है crude oil पर basically dependent रहते हैं मिट्टी का तेल हो गया diesel हो गया पैट्रूल हो गया तो इस सारी चीज़ा आप लोगो देखने को मिलेगी अगर इनी के ओपर हम लोग dependent रहेंगे तो कैसे काम चलेगा भाईया इनी के ऐसे कैसे चलेगा क्लाइमेट चेंज को भी आप लोगो टैगल करना है जब से पैरिस क्लाइमेट एगरिमेंट वहादा 2015 से तब से आप लोग इन मुद्दों के पर फोकस दे रहें कौफरेंस ओपार्टी कौणसी थी वो गौफरेंस ओपार्टी आप लोग बताईए तो यह जो मुद्दा था है यहापर यह बेसिकली मुद्दा यह है कि कैसे चीजों का अगे लेकर चलने है ताकि सिच्चुईशन को सुधार जासेगी चोथे नंबर की जब General Assembly की मिटिंग हुई अभी International Solar Alliance की तो काफी सारे लोगों को नियोता दिया गया और उन नियोते में जो नियोता गया है हाँ पर 108 कंट्री लगवा पार्टिसिपेट कर रहे थे 74 मेंबर थे और इसी के साथ में मेंबर कंट्री और 34 इसमें Observer भी थे यानि कि कई सारे लोगों को नियोता दिया गया तो यहाँ पर सब जो है वो इंजोई करना है चाय पानी पी अपना इंजोई किया सबने इसमें 23 पार्टनर ओर्केनेजिशन भी थी अलगला और 33 इसपेसल इन्वाइटी और गैंसन भी थी जिससे कोई चुटे ना होनी कि गाउं में अगर सब को नियोता देती है पता चला कोई गुस्सा हो गया तो गुस्सा को नियोता सब के पास से पहुँचना चाहिए सेप्टमबर में अभी फुल UN मेंबर सिप की लोगों घेखने को मिली Are अगर धेखने को लोकेशन है खास ऑर का Am 반 New York लोग बहुघ अगर आंप लोग इसको लेखना चाहते है, तो लोकेशन नियोता है तो यह काफी इंपॉटेंट ए쪽에 है है खासकर USA के अंदर बहुत सारी मीटिंग आप लोग यहाँ पर देखने को मिलती है सारी तो इसके बारे में आप लोग मोटा मोटा एडिया रख सकते हैं तो इसके बारे में आगे चलते हैं यहाँ पर आगे आप लोग बात करें थोड़ा सा UN General Assembly के बारे में तो UN General Assembly जो है वो आप लोग को main policy maker जो इसका बोड़ी देखने को मिलेगी यह basically UNG है UN का एक organ है जो की represent कियाता है तो यहाँ पर काफी important जो भी reason लियाते हैं इसके द्वारे लियाते है 193 member आप लोग को यहाँ पर इसके देखने को मिलेगी इसके साथ में General Assembly का जो president होता है वो elect कियाता है each year बा के बारे में थोड़ा सा पढ़ लिजेगा बाकि International Solar Alliance के बारे में तो आप लोग को पते हैं क्योंग यह तो घरका आदमी है हमारी कंट्री में इसका आप लोगा headquarter देखने को मिलेगा ठीक हाँ पर गुरुग्राम में जिसको आप लोग बोलते हैं आप गुरुग्राम बोलत तो यह होलान दे यह उस टाइम पर फ्रांस के प्रेजिडेंट थे जिनके द्वारा मिलकर काम किया गया था ठीक है अगर मैं आप लोग को यहां पर पिक्चर में एक personality आप लोग को देख रहे हैं काफी ज़दे नियूज में हैं यह पर फ्रांस के प्रेजिडेंट है इनका क्योंकि जब यहां पर आस्टेलिया को अभी nuclear submarine दी गई यहां पर USA के दौरा वो फ्रांस से खरीदेने वाला था तो बिलियन सोंग डोलर की डील थी वो और उसकी वेसे फ्रांस के साथ में उनकी डील जो है वो cancel हो गई तो इसकी वेसे वो जो डील है अभी हां पर वो डील म मिलेंगा आप लोगो तो इनके बारे में basic information होगे कई भी कहीं question मन जा है तो basic information होनी चाहिए अभी एक बहुत बड़ा मुद्दा जो आप लोगो देखने को मिलता है वो है one solar, one world और one grid ठीक है यानि के one solar मतलब one sun, one sun, one world और one grid इसको OS, OW, OG बोलते हैं यह क्या मतलब है OG, AG, LOG जी सुनो जी ऐसा कुछ नहीं है जी यह क्या है यह तरीके से एक ऐसा system है जैसे मैं आप लोगों को बोल दूँ चलो मिलकर एक group बनाते हैं ठीक है जी जिसके पास में जो जो resources हैं अगर वो उनका use नहीं कर रहा है तो उसको लगता है वो resources जाते हैं मल्या आप लोगे पास इ एक इंसान ऐसा है जिसके घर में कुछ खाने पीने का सामान बहुत जाद है उसको देगा जिसके पास में इस समान नहीं है तो इससे क्या होगा एक दूसरी की मिलकर help करेंगे तो ऐसा ही system यहाँ पर create करने की बात कहीं है कैसे इसको समझ लेते हैं जैसे माले जिए आप आप लोगो दिख रहा होगे हैं उसका मुझा कर सकते हैं निकला है आप से इनर्जी को ट्रांसफर कर सकते हैं अगर वह एनर्जी वह पर extra है तो यह काम किया जा सकता है कि नहीं किया जा सकता है तो उसी मुद्दे के बारे में हाँ पर बात कि जा रहे है कि आज की डेट में ऐसा एक सिस्टम बनाने है ताकि जहां पर सूरज निकला हुआ है वहां से एनर्जी को उस सेरे में पहुंचा दे जहां पर सूरज नहीं निकला हुआ है या फिर जहां पर उसकी requirement है क्योंकि सूरज हट टाइम कहीं जरूर निकला रहेगा तो क्यों ना केबल का connection लगा पर जो energy है उसको एक जगे से दूसरी जगे पर हम लोग पहुचा दे तो यह इसका basic मुद्दा है यह one sun, one world और one grid का new अगर बात करें जो ISA program में उसमें कुछ नया डाल दिया नया क्या डाल दिया? नया ऐसा डाल दिया कि आज की date में हम लोग solar power के बारे बात करे थे solar photovolting के बारे बात करे थे पर लेकिन अभी हम क्या कर रहे है hydrogen के बारे बात कर रहे है और क्या करने? कि hydrogen जो initiative है इसका एम यह है कि use करे solar electricity को और produce करे hydrogen basically solar electricity का use करके hydrogen का production करें और वो कैसे होगा? जैसे आज की date में आप लोग बात करें H2O, यानि कि पानी है, नोर्मल भास्ते में आप लोग ने सुना होगा, ठीक है? जैसे यह नोर्मल पानी होता है, और H2O जो होता है, वो heavy पानी होता है, जो डेक्टर में भी use कहता है, आप लोग ने पढ़ा हो गई है, basically जो general science के अंदर में, तो यहाँ पर क्या करेंगे? oxygen है, अलग और hydrogen आप लोग को अलग नज़रा जाएंगे, यानि कि पानी में से 2 hydrogen और 1 oxygen यहाँ पर निकल जाएगा, तो यह जो hydrogen है, यह green hydrogen हो गया, तो कि पानी में से हम लोग निकल रहे हैं, तो कल को चल कर अगर इस system को हम लोग धन से use करते हैं, तो आज की rate में, जो USA dollar का 5 रूपे पर kg के इसाब से अगर यहाँ पर अगर चल कर 2 रूपे पर kg के इसाब से अगर यह मिलने लगेगा, तो और सस्ता हो जाएगा solar energy, तो इससे क्या होगा, हम लोग अच्छे से इसको use कर पाएंगे, तो इसलिए हाँ पर यह one world, one sun और one grid पर focus किया गया, तो मोदी जी के दौरा यह concept बेसिकली प्रस्तूत किया गया, यानि कि यह जो concept है, हमारे देश के द्वारा दिया गया, और किसको दिया गया है, हाँ पर यह इनसान मुझे बड़ा रंगेला टाइफ का लगते हैं, सारी ऐसी है करता है, यह basically पैदाईस है किसकी Brexit की, अगर Brexit नहीं होता तो इनसान कभी प्राइजिटर नहीं बनता, कई सारे लोग ऐसे होते हैं, जो किसी मुद्दे से निकल कर आ जाते हैं, जैसे अरवीद केदरी वा एक मुद्दे में से उन्होंने उस मुद्दे को भुना लिया और वो प्राइम, वो आज केद में क्या बनगें, वो बनगें चीप मिनिस्टर रह लिए, हाला कि आगे बहुत सारी चीज़े भी आगे हैं, लेकिन ये इनसान जो एक completely Brexit की पैदाईस है, ठीक है, हाला कि अरव solar panel works, यानि कि solar panel जो होते हैं, ये काम कैसे करते हैं, सुरज़ की किरने पड़ी, तो काम कैसे करेंगे, तो यहाँ पर क्या होता है, फोटो वोल्टिक सैल जो होती है, वो convert करती है, sun जो light है, उसको electric energy में, इंपोरेंट बात है, आपर ये sun light जो हो electric energy में convert करेंगे, और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं, फोटो वोल्टिक एफेड, यानि कि जब जो है sun light जो है, वो electric energy में convert हो गई, तो कोई पूछ ले, आप लोग इसको क्या बोलते है, तो इसको बोलते है, फोटो वोल्टिक एफेड, ठीक है, तो ये important point आप लोग या रखना, दूसर कैसी, ये electricity generate की जाती है, ये DC, electricity generate की जाती है, ठीक है, तो direct current जिसको आप लोग बोलते हैं, और फिर direct current को यहाँ पर, basically हम लोग use करते हैं, अलग से inverter, और inverter का use करके, इसको alternative current में हम लोग convert कर देते हैं, तो यानि कि जो solar panel है, उससे हम लोग क्या लेते हैं, direct energy लेते हैं, ये direct current लेते हैं, और उस direct current को हम लोग alternative current में हम लोग use कर लेते हैं, तो ये पूरा system आप लोग को देखने को मिलेगा, जो कि solar panel के अंदर चलता है, तो ये solar panel का price इतना सस्तर हैगा, उतरे ही लोग solar panel को use करेंगे, और फिर इसकी implement कि गए ही energy को हम लोग use कर पाएंगे, ठीक है, तो क सोरी, जो एक plan है climate change का, उसके बारे में हाँ पर बात करता है, तो ये काफी important मुद्धा आप लोग को नजर आएगा, तो पूछ ले अगर कोई आप लोग से कि हमारी country में national solar mission जो है, वो किसका बाट है, तो national action plan on climate change है, जो कि climate change में बहुत सारी ऐसी चीज़े हैं, जिसमें हम इसके बारे में आप लोगों से कोशन भी पूछ आ सकता है, ये पूरा एक mission है, जिसके अंदर आप लोगों से कही बार कोशन भी बन जाते है, एक्जाम में, तो ये पूरा एक topic है, ये ऐसा नहीं है कि ये इसे government के द्वारा launch कर दिया, हम लोग बोलेंगे national action plan on climate change, ठीक है, पर लेकिन दीलरी में एक topic है, ये पूरा national action plan on climate change, जिसके अंदर आप लोगों यहाँ पर देखने को मिलेगा, जिसके अंदर आप लोग यहाँ पर देखते है, national solar mission एक part है इसका, जो मैंने भी आप लोगों बताया, इसी के साथ में नीसे आप लोगों देखने को मिलेगा, इन्हेंस्ट है, जो energy efficiency, फिर national mission for sustainable habitat, फिर national water mission इसके अंदर आजाएगा, तो इस तरीके से सारी चीजे है, तो एक बार देख लेना आप लोगों इसको, मैंने आप लोगों यहाँ पर बता दी है सारी चीजे, और उपर ही मैंने आप लोगों यहाँ पर share कर दिया है, जो black sea के इन्डिया को as a global leader, solar energy के field में, और यह मुद्दा कहां पर रहेगा, अगर मोटे मोटे तोर पर में आप लोगों से बात करूँ, जिसे कि यहाँ पर यह पर यह प्रत्य होगी, तो इसके बीच में आप लोगो ट्रोपिक ऑफ कैंसर आप लोगों को देखने को मिल जाते हैं, तो उसके बारे में अगर बात करें, तो उसी के चलते हैं, आप लोगो कही सारी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलेगी, तो मुद्दा यहाँ पर यह है कि जहाँ जहाँ पर भी हम लोग चीजों को देखते हैं, यहाँ पर equator के आसपास वाले region होगे है, तो उसके आसपास वाले मुद्दे में आप लोगो सूरज ज्यादा पढ़ता होने जराएगा, तो इसके चलते हैं हाँ पर यह काफ़ी important हो जाता है, कि खासकर उनके लिए पहले इसको बनाए गया था, पर आगे चला कि यहाँ पैसे कहां से आएंगे, तो फिर लगा कि थोड़ा सा और इसको जब यहाँ पर conference of party 26 हो रही थी है, यहाँ पर यह काफ़ी अभी आप लोगों पता ही ना, चलिए बताइए जगह का बात आनाम आप लोगों बता रहा है, ठीक है, तो यहाँ पर अभी इसको हम लोगों ने बढ़ा दिया, अभी हम लोगों ने यहाँ पर अगर बात करें त पहले 30 दे 35 था है, आपर 2005 का लेवल का, 2030 तक का, अब हम लोगों ने इसको भी 45 परतिसत कर दिया है, यानि कि अभी हम लोगों ने कई सारे contribution यहाँ पर दी है, जब conference वो party में वो 5 तंतर में आप लोगों बताय थे ना, जहाँ मोदी जी ने हाँ पर कसम खाई है, यहाँ यह क करेंगे, अभी हम लोगों ने बात की, 2070 तक का हम लोग net carbon zero emission जो है, वो zero हम लोग करने वाले हैं, उसी में एक target यह भी है, तो उसकी भी picture मैंने आप लोगो telegram पर provide करा थी, कई बार provide करा चुकों, फिर से उसको post कर दूँआ, एक बार देख लेना ताकि कोई confusion आप लोगों देखने को नहीं मिलें, ठीक है, तो यह मुद्धा है, दूसरे हाँ पर मैंने आप लोगों से बात करेंगे लिए इसको बोलते हैं, क्या one sun, one world, one grid, तो international solar alliance, यह इसके साथ मिलकर और और काम करेंगा चीज़ों को connect करने के लिए, इसी के साथ में आज की date में अगर बात करें तो काफी अच्छे level पर हम लोगों क्या करने हैं, तो government यह कही सारे initiative है, solar park बनाना, canal bank बनाना, canal के top पर लगा देना, building एक तरीके से हाँ पर कही सारी है, एक तरीके से scheme, एक तरीके से grid connectivity के बारे बात करते हैं, तो यह सारे मुद्ध आप लोगो देखने को मिलेंगे, first green hydrogen mobility ज तो कहने के लिए तो यह एक article था, पर लेकिन इस article में मैंने आप लोगो UNGA के बारे बता दिया, UN General Assembly, International Solar Alliance के बारे बता दिया, इसी के अंदर मैंने आप लोगो one world, one grid, यह one sun, one world, one grid के बारे बता दिया, तो इसी के चलते मैंने आप लोगो हम पर एक general science का concept भी बता दिया, जि यह की article है पहने के लिए, पर लेकिन इस article में से मैंने 5-6 आप लोगे topic cover करा दिया, ठीक है, तो basic मुद्दा यह रहता है कि अब यहां से पुराने time में कही सारे question पूछे जा चुके है, अब आगे भी question पूछ रहेंगे तो आप लोगो confused नहीं होना है, ठीक है, तो यह था प यहां आगे नहीं बड़े अगर आप लोगो लगता है, और अगर अच्छी लगती है तो उसको आप लोगो support करना है, like करकर आप लोग support दे सकते हैं, ताकि जादे से जधा है, जो है आप यूट्यूब को पता चले कि यह वीडियो जो है, वो अच्छी है, वसी के साथ में जादे से जादे लोगों तक आप लोग इसको share कर सकते हैं, तो वो आप लोगो जुरूर कर रहे हैं, जब भी आप लोग वीडियो देखते हैं, उसको आप लोग जुरूर किया करो, basically, ठीक है, और अपना presence दिखाय को वीडियो के नीचे आते हैं, कि हाँ आप लोगों ने पोस्तों उनका answer दे सकते हैं, कई सारे बच्चे question post करते हैं, कई सारे बच्चे जो हैं, खुद जो हैं आप पर एक तरीके से अपनी quotation post करते हैं, तो जो भी आप लोगों को सुटे भी लगता है, कई सारे present लिखते हैं, उनले आका, तो अपनी present भी निखाय करो, परसी के होते हैं, basically हाँ पर Mount Semeru, ठीक है, तो Mount Semeru में अभी हाँ पर जोला मुखी फटा, exact location भी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, Mount Semeru की आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगी, यह हाँ पर आप लोग के सामने है, ठीक है, तो इंडोनेशय के अंदर, तो यह पूरा परवत है, जो आप लोग में यहाँ पर देख रहे हैं, तो इस जोला मुखी फटने की वे से, आसपास के कई सारे लोगों की जान चलेगी, तो आप लोग को पता है, जाला मुखी जब फटता है, तो उसमें से लावा निकल कर आता हैं, यह सारी चीजा, आप लोग को देखने को मि और यह बहता बहता जब चलता है तो आसपास वाले इरे में कई सारे जो लोग हैं उनको चपेट में लेकर जाता है जिसके सोचों कि कोई इंसान इसके नीचे आ गया तो उसकी हड्डिया भी वही गला देगा इतना गरम यह पदार्त आप लोग को देखने को मिलेगा तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं तो लोकेशन क्या बताए मैंने आप लोगों यह लोकेशन बताए मैंने इंडोनेशय के अंदर में इंडोनेशन में अभी हाँ लगवग 14 लोगों की हाँ पर जान चलीगी तो यह लास्ट ताइम जो था पहले भी दिसम्बर 2020 में भी यह बेसिकली फटा था और अब फिर से दिसम्बर में फटा तो यहनी कि इसका महा एक माहौल बन गया है कि एक साल के अंदर यह फट रहा है आज की डिट में तो इसके चलते जो इंडोनेशन वासी हैं उनको काफी जदर पोल्लम यहां पर घेली पड़ जाती है और जब को एक सेकेंट तो यह होगी अपनी कंट्री की कैंटरी के लो के न इचाएंगे तो यह आप लो को इंडोनेशन यहां पर देखने को मिलेगा तो इसका लोकेशन आप लोग ज़रूर यहाद रखेगा तो यहाँ पर समयरू है इसको आप लोग ग्रेट मौंटेन के नाम से भी जावा तो जावा यहाँ पर आइलेंड है जो कि हाँ पर मोस्ट एक्टिव ओलके नो आप लोग को देखने को मिलेगी और सुमेरू जो ओलके न है यह पार्ट है आपर एक सब्डेक्शन जो इंडो अस्टेलियन जो प्लेट है ठीक है खासकर अगर आप लोग बात करें यह सा इसको और आप लोगो पेसिफिक ओशन यह देखने को मिलेगा तो इसके आसपास वाला जो रीजन है यह इतने सारे अर्थक्वेक्शन फटते वे नज़र आएंगे जिसकी कुछ हद नहीं है तो इसकी वेज़ से यहाँ पर इसके बारे में कई बार बोलते हैं कि यह तो 75% दुनिया के ही फटते हैं और 90% जो अर्थक्वेक हैं वो मैक्सिम आप लोगो ही पर ही देखने को मिलेगे तो यह काफी इंपोटेंट लोकेशन आप लोग के सामने हैं दूसरी ऐसी कुछ इंपोटेंट कि अगर लोकेशन के मैं आप बारे में बात करूँ इसके बार जाते हैं तो दो चिलिया यदा रखेगा एक को बोलते हैं पर हम लोग बेसिकली यह बोलते हैं रिंग ओ फैसे कश्वать और धालेवाने में ऐतलनती question में जाकर गिर जाता है यह particular area तो अभी मैंने आप लोग को सी जो बात की तो इसके बारे में आप लोग कोई confusion नी होना है वैसे मैंने इंडोनीशे की बारे में बात की तो यहाँ पर जकार ता इसकी capital है और यह जावा सी भी आप लोग को देखने को मिलता है अगर regular आप लोग lecture सुनें तो यह आप लोगो थोड़ा सा recall तो होई रहा होगा अगर आप लोग थोड़ा सा भी revision करते हैं तो ठीक है क्योंकि यह चीज़े में आप लोग को पढ़ा चुको और मुझे याद हो जाती है तो कोई confusion इसको लेकर आप लोग को नहीं होना चाहिए ओके आगे चलते है next important topic आप लोग को यहाँ पर देखने को मिलेगा Ukraine के बारे में तो यह exact location Ukraine के आप लोग के सामने आगई हाँ पर तो Ukraine है यहाँ पर जिसके बारे में हम लोग बात करेंगे तो कईयो बार आप लोगों से कई सारे point इस तरीके से पुछ ले आते हैं तो कोई confusion आप लोग को नहीं होना चाहिए map आप लोग के exact location पता होनी चाहिए अगर map आप लोग के सामने आते हैं तो इसलिए बोलता हूँ map हमेशा इस तरीके से यूज के अगरो ताकि आप लोगों से कोई question पूछ ले तो कोई confusion आप लोग को देखने को नहीं मिले Ukraine के अंदर एक reason है जिसको बोलते है क्रीमिया तो क्रीमिया की location आप लोग यहाँ पर देखते हैं यह वही area है जो क्रीमिया पहलु सुला भी जिसको आप लोग बोलते हैं और बलेक्सी हाँ पर जो यह रसिया है उसके लिए काफ ही important है उसके कुछ मुद्दे भी है जो मैं आप लोग को बताऊंगा तो conflict का zone यह रहता है कई बार basically cause of conflict यहाँ पर क्या देखने को मैं लेगी यह रकते नहीं करनी चाहिए तो यह western world यह बोल रहा है तो Ukraine और Russia के बीच में हालगी कई सारी ties है क्यों क्योंकि Russia का बच्चा ही है Ukraine क्योंकि पहले USA साथ गवा करता था ठीक है उसमें से कई हो सारी country अलग हो गई छोड़ी बढ़ गई तो उसके चलते हैं हाँ पर यह चीज़े देखने को मिलेगी तो अभी फिलाल यह बाना जा रहा है कि बोडर पर Russia के दोरा 90,000 डे करीब टूप्स यहाँ पर बैठा रखें इस particular reason में पर लेकिन Russia जो है वो इस चीज़ को deny करता है कि ऐसा कुछ नहीं है भाइसा भी फालतों की चीज़े आप लोग मत बोलो तो Soviet Union का यह बेसिकली पार्ट होगरता पहले हाँ पर आज केड़ में एक अलग कंट्री है तो वर्ल्ड क्या है यहाँ पर इसको जैसे G7 कंट्री के बारे मैंने बात की तो वो भी आपर इसको लेकर काफी ज़द है मुद्दे पर है अभी NATO के बारे में जो हम लोग बात करते हैं North Atlantic Treaty Organization बोलते हैं इसको इसका member बनने के चक्कर में है Ukraine अगर Ukraine इसका member बन जाता है तो यह बेसिकली दिक्काफ हो जाएगी किसके लिए रसे के लिए क्यों क्यों कि नेटो के जो member है उसमें यह मना जाता है कि अगर नेटो के किसी member को किसी ने हाथ लगया तो इसका मतलब बाहु बली की तलवार को हाथ लगा दिया अगर देव सेना को किसी ने चुआ तो वही मुद्धा आप लोगो यहाँ पर देखने को मिलेगा एक member को चुने का मतलब है पूरे नेटो member को हाथ लगा देना और फिर मुद्ध मक्की के ऐएक तरीके से अगर आप लोग समझें आपर तो एक एक पॉंट में आप लोगो बता तो तो आप लोग नहीं से समाझ पाएंगे आज की डिट में अगर बात करें हैं आपर जो युक्रेन है यूकरेन जो है वो जो वेस्टन वर्ल्ड है और जो रस्या है वो दोनों चाते हैं कि इसके ओपर influence रहे तो यहां पर एक balance मना कर रगना काफी ज़रूरी है ताकि यहां पर आराम से सांती रहे तो एक तो यह मुद्धा आप लोगो देखने को मिलेगा इसको buffer zone भी बोलाता है western countries के दोरा buffer zone मतलब जो Ukraine वाला यह area है इसी ऐसा देखने को मिलता है आज के जिसे देखते हैं Russia का काफी इंटरेस्ट है आपर Black Sea में अगर मैं आप लोगो रश्या के इंटरेस्ट के बारे बताऊ तो मैंने बोलाना इसको टेलिग्राम पर मैंने share भी कि हैं तो रश्या के इंटरेस्ट अगर आप लोगों से कोई बात करें तो यहां पर काफी बड़ा इंटरेस्ट तो रश्या का यहां पर कि जो यह Black Sea है इसके अलावा कोई ऐसा एरिया रश्या के पास में नहीं है जहां पर जो इसके पोर्स हैं जहां पर इसके हवाई जाज पानी के जहां जाते हैं वह चल सकी है सब जगे मैक्सिम टाइम आप लोगों को देखने को मिलेग है तो Black Sea इसलिए रश्या के लिए काफी important है रश्या जो है Black Sea से अगर connect करता है तो फिर यहां पर सारी दुनिया के साथ में आसानी से यहां पर यह अपने contact बना सकता है तो इसलिए रश्या जो है उसको काफी जाद है aggression के वे में देखता है ठीक है जब लैक सी के बारें बात करते हैं प्रोडेस्ट क्यों चलता है यूक्रियन के अंदर में क्योंकि अगर बात करें हांपर बात किया रहे कई सारे मुवमेंट भी आप लोगो देखने को मिलते है ठीक है इसके इस समुद्ध्य को लेकर यहां पर जैसे मैंने बता है हाँ यूरो मेडियन मुवमेंट त यहां पर डिमस्टेशन किया गया एक सीविल अंड्रेस्ट देखने को मिला दोजार तीरह के अंदर में पब्लिक प्रोटेस्ट कर रहे थी हाँ पर इंडिपेंडेंस के लिए एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं आपर लोग जो हैं काफी लार्ज स्केल पर यहां पर एक इंडिपेंडेंस इस स्क्वयर करके हाँ पर प्रोटेस्ट करे आ हैं तो आप लोग लोग पर देखने को मिल सकते हैं पर प्रोटेस्टी पर जोग बोल चीओ पर एक इसलिए के साथ में जब इंविजन किया गया क्रीमिय का रस्या के द्वारा तो मुद्दा देखने को मिला और यूक्रेन जो है वो नेटो की मेंबर्सिप के लिए अपलाई करने की कोजिस कर रहे हैं ताकि कल को चल कर वो भी दिक्कत है देखने को ने मिले जो आज केड़ में अग्रिमेंट किस से लेटेड हैं आपर ये तो यूक्रेन और रस्या के बीच में सांती बनाई रखने के नहां पर ये अग्रिमेंट 2014-2015 में आप लोग को देखने को मिले इसको मिनसक पीस अग्रिमेंट के नाम से भी आप लोग जानते हैं तो डिरेट कोश्चन आप रग आप लोगों से बन जाए तो confused मत होना इसके बारे में तो जो पहला थे हैं ये यूक्रेयन और रस्या के द्वारा बैक्ट किया गया ठीक है इसके ओपर बारा है पॉइंट के ओपर ये एग्री हुए वो सारी चीजे बोलने वाली बात होती है इंडिया और पाकिस्तान भी क कि हाँ implement कैसे हो रही है क्योंकि अब भी जड़प हो रही है तो इसका मतलब काम नहीं हुआ हो इसी के साथ में हाँ पर ये मुद्ध आप लोग निकल कराते हैं तो जो मैंने बोला ने हाँ पर ओर ओर और इसको बता है यह सारा खेला खेला जा रहा है Black Sea के इंदर में तो इस खेले को अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ पर Black Sea जो है Western Europe और Western Asia के बीच में आप लोग को एक particular reason नजर आएगा जिसके चलते हैं हाँ पर यह surrounded है particular mountain range है कई सारी जिसे pontic हो गया ठीक है पॉकस एक तरीगे से क्रीमिया mountain यह कई सारी रिजन देखने को मिलेगे important मुद्धा अगर बात करें तो Sea of Azov जो है वो यहाँ पर connect होता है इसके साथ में State of Crash के साथ में यह Sea of Azov आप लोग को देखने को मिलता है और यहाँ पर State of Crash है इसके साथ में इसके साथ में जाता है इसी के साथ में हाँपर डाडं इलीज आप लोग को particular area देखνε को मिलेगा तो इह Turkish state यहाँ पर आप लोग को देखने को मिलेगा जिसे आपर आगे चल कर यह मामरा-सी यहाँ आप लोग को नजराएगा यह particular location और फिर यहां से जब आगे चलता है तो यह आगे चलकर यहां पर एजिनियन सी और यहां से चलकर यह मेडिटरिनियन सी का पार्ट बन जाता है ब्लैक सी के बारे में एक इंटरिस्टिंग चीज आप लोग यह याद रखेगा यह काफी important map है जो कि आप लोग कई बार में दिखा भी चुकों और अब तो इसके आसपास की country आप लोगो याद भी हो जानी चाहिए क्योंकि कई बार ऐसे question अभी exam में recently आप लोगो से पूछेगे है repeatedly question पूछे आते हैं फिर बोलते है question कहां से बन गया तो अगर थोड़ा सा भी धहां से सुनोगे तो question तो नहीं चुटने दोंगा यह तो मैं आप लोग यारेंटी लेता हो पर थोड़ा से जहां से सुनना पड़ेगा रिव्जन करना पड़ेगा आलका साथ है तो रिव्जन करते रहिए और आगे बढ़ते रहिए आगे चलते हैं नेक्स्ट इंपोटेंट मुद्दा जो निकल कर आ रहा है यह मुझे personally काफी इंपोटेंट लगा नोर्मली अगर बात करें तो आज की रिएट में हमारी country में जम्माइन कास्मीरी में जो भी होता है तो पागिस्तान जो है उस पर उपर बराबर कमेंट करते हैं कभी पीछे निरता है तो इसलिए हाँ पर यह इंटरनेंसल रिलेशन की पॉइंट लोग से काफ़ी इंपोटेंट मुद्दा बन जाते हैं बात करेंगे गवादर गवादर बुलुचिस्तान जो है अगर पर्टिकलर एरिया के बारे में आप लोग बात करेंगे पागिस्तान के ये पर्टिकलर एरिया है पागिस्तान के अंदर एक बुलुचिस्तान वाला रिजन देखने को मिलेगा आप लोगो अगर थोड़ सा में इसको मैप में आप लोगो दिखा हूँ, यहाँ पर आप लोग समझ सकते हैं यह पाकिस्तान हो गया, यहाँ पर अफगानिस्तान के साथ में और इसी के साथ में यह पर्टिक्लर रीजन चेक करेगा इसका इरान के साथ में तो ये ब्लूचिस्तान वाला रीजन देखने को मिलेगा ये इंटरेशिंग चीज़ के बारे में यह है जैसे जब हमारा देश आजा दुआ तो जमुआ एंड कास्वीर वाला जो रीजन था उससे पूछा गया बिडिस गौर्णमेंट के द्वारा कि भाई साव आप पाकिस्तान के साथ में जाकर मिलोगे या फिर आप लोग इंडिया के साथ में जाकर मिलोगे तो हरी सिंग जी था उनके द्वारा बोला गया कि भाई साव हम लोग इंडिपेंडेंट रहेंगे पर लेकिन हमने बोला कि ठीक है आप इंडिपेंडेंट रेनों कोई दिक्कत नहीं है पर पाकिस्तान थोड़े न मानने वारा था पाकिस्तान ने हुआ पर बिसिकली अटेक कर दिया 1947 में ही ठीक है पाकिस्तान वाले तो हमको सपोर्ट करते है पहले आप लोग जो इसके बारे में अगर आप लोग पढ़ना है तो आर्टिकल 370 बेसिकली मैंने एक काफी इंपोर्टेंट वीडियो बनाए थी उसको जाकर देखेगा सारे चप्सु आप लोगे खुल जाएंगे उस वीडियो को देखने के बाद में अभी फिलाल मुद्दा के है अभी फिलाल मुद्दा यहां पर यहां पर ब्लूचिस्तान वाले एरिय लेकिन यह सारी बाते जो है यह आप लोगों पर पाकिस्तान को भी पसंद निया औने वाली तो वह हरकती आप फिलाइनम झा इंडिया ले लए लिए 1948 में पाकिस्तान की गवर्मेंट के द्वारे यहां पर बेसिकर मिलिटरी और डिप्लिवेशन के थूरू इसको अपने कंट्रोल में ले लिया और यहां पर जो आप लोगों को देखने को मिलागा डॉलाप्मेंट और इनके प्रोटेस्ट को हम लोगों पर लोगों को प्रोटेस्ट कराएंगे उन 153 टो शुचता है तो वह हरकत हैं आप लोग ओ 느म्पर इनकी देखने को मिलेगी घौने तो वा देखनी के रहता है हमने तो आज तक इसके बाबकि यहां पर पालेकिन जब तुम बार बार उट्रोगए तो हम फुड़ी न हरेंगें, तो हहाँ पर हमारे पाईस्वारीयarla वह मेंट्र प्रॉट हैं करें उसके हां पर वह मीन को कुछ अलते हैं। अहुग्सवारा भी जसे कि मॉडी हूरा graduate करेANT तो उन्होंने भी बिलुचिस्तान के बारे पहली बार हमारे देशे प्राइनिस्टर ने वो भी हाँ पर इंडिपेंडेंस देखे दिन, यहाँ पर कुछ ऐसी बाते बोली जो कि किसी ने एक्सपेक्ट भी नहीं कि थी, तो यहाँ पर देखो यार ऐसा होना भी चाहिए, अग हबते कमेंट करते हैं, ठीक है, तो यह मुद्धा है, अभी बात करें, जो गवादर गुलुचिस्तान जो है, वहाँ पर अभी development के बारे बात करें, कुछ धंसे देखने को मिलता नहीं है, पर लेकिन फिर भी चाहिना पाकिस्तान एकनोमिक डोरीडोर का, डोरीडोर नी, को इसको लेकर यहाँ पर कई बार प्रोडेस्ट होते हैं, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर आप लोगों को पता है, चायना हरकते कैसी करता है, तो चायना तो जाकर वहाँ development करेंगा, अपना माल पानी निकालेगा और चल देगा, क्योंकि काफी important area है, वो naturally, अगर बात करें, natural gas और oil reach, यहाँ पर काफी important reason माना जाता है, ठीक है, तो काफी large, जो scale है, आपर large land side है, आपर blue जो लोग है, उसके खिलाब protest कर रहे हैं, तो यहाँ पर यह दिक्कत है देखने को मिलगी, और पाकिस्तान जो है, वो एक तरीक से बोला है कि India इन प्रोडेस्ट को support कर रहे है, बाई स चाइना के दोरा एक huge investment यहाँ पर कियात है, जिसके वैसे बारवार ground level पर दिक्कत भी देखने को मिलती है, यह जो टोपी काफी important है, आप लोग का history में direct यहाँ से question बन जाते है, ठीक है, तो थोड़ा से जहां से सुनिएगा, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे, अभी 143 अभी 143 anniversary हाँ पर जो basically राज गोपाल चारी जी की जो celebrate के गए, तो राज गोपाल चारी जी के बारे में कई सारी बात आप लोग को पता होने चाहिए, तो freedom fighter के बारे में कई बार कई सारे question आप लोग से पूछ ले आते हैं, 143 birth anniversary इनकी celebrate के गए, तो freedom struggle moment में काफी बड़ा role इनके दौरा play किया गया, काफी एक important personality थी, इनके पास पर presidency थी थी, आपर मदरास जिसको आज करम आप लोग चनने ही बोलते हैं, ठीक है, इनके दौरा यहाँ पर participate किया गया, आगी चलकर पिन के दौरा यहाँ पर presidency तो start की ही गई इसके साथ में, practice भी की गई हाँ यहाँ प इसके साथ में, तागी सब लोग जो है, वो समझ सकें, यह आगे चलकर chair person भी बने, जो municipality हैं पर सेलम, 1917 में, दो साल के लिए, इसी के साथ में इनको भारत रतन भी अबोड दिया गया, 1905 में, important मुद्दा जो कई बार आप लोगों से पूछ ले आता है, रामायन जो है, वो आप लोग यहाँ पर चक्रवर्थी, चक्रवर्थी, तिरूमंगन, ठीक है, के नाम से आपर जानते हैं, जिनके दौरा लेटर इनके दौरा पब्लिस के गई, रामायन भी, और साहित्या कैदमी अवोड भी इनको दिया गया, साहित्या कैदमी अवोड इन तमिल लेंग्व इनके दौरा किया गया, इसी के साथ में जेल भी गए हाँपर, दो साल के लिए वैल्यूट के अंदर में 1920 में, और इसी के साथ में इनके दौरा आगे चलगा, ये जब रिलीज हुए, तो इनके दौरा ओपन किया गया आस्रम, परमोट करने के लिए गांधी जी के जो प्र साथ उनिया में तो उसमें भी काफी बड़ा रोल प्ले किया गया, आगे चलकर दांडी मार चला गया, जो 1930 में आप लोगो बता ही है, आपर इनके दौरा मदरास प्रेजिडेंसी में हाँपर सिमलर मुमेंट चला गया, जिसको आप लोग देखते हैं, हाँपर इनके दौर ये थे हाँपर वेंद रहे हैं, ठीक है, तो इनके मदरास प्रेजिडेंसी, इसी के साथ में ये काफी इंपोटेंट कोशन पुछ दा जाएगा, ये इंडिया एक न्यूस्विपर पब्लिस के दौरा गांदी जी के दौरा, उसमें ये एडिटर भी रहे, तो ये काफी इं कि अनदर सत्यर के हैं लोंच काने की क्या जूरत है, ये अच्छा डिस्जन नहीं है, कि ब्रिटिस जो हैं, वो कंट्री को छोड़ कर जा ही रहे, तो ऐसी बाते आप लोग यहां पर देखने को मिली, तो 9 दिसमबर को इनका जनम आता और 25 दिसमबर को इनकी डैथ हुई थी तो दो आप लोग डेट यहां पर देखने हैं दिसमबर के महिने में, तो 9 दिसमबर और 25 दिसमबर को फिर से इनके बारे में जिक्र होगा, तो आप लोग इसलिए मैं पहले ही आप लोगो सारी बाते इनके बारे में बता दी, और भी कही सारी इंपोरेंट है अगर बात करे और caste जो prejudice होता है society के अंदर में उसको साइड़ में करने की कोशिस की और मदरास temple entry और threatization and जो यहाँ पर indemnity यह act भी हाँ पर देखने को मिला आप लोगों ताकि temple में सब की entry हो सके क्योंकि दलित को allow नहीं किया जाता था entry करने के लिए तो इसलिए हाँ पर नहीं के दौरा काफी काम किया गया आगी चल कर जब partisan के बारे में आप लोग बात करते हैं तो उसके चलते हाँ पर governor of west बंगाल भी इनको यहाँ पर बनाए गया और 1947 में जब Lord Mount Wedden चुट्टी बर चल रहे थे तो उस टाइम पर यहाँ पर first Indian governor general राजगोपाल चारी temporary जो time के लिए इनको office hold किया तो last governor general के तरीके से भी हाँ पर इनको देखा जाता है तो यह भी important मुद्धे आप लोग यहाँ पर याद रख सकते हैं पोस्ट अगर बात करें हाँ पर independent यहनके आजादी के बार में पहले चीफनिश्टर मदरास के 1952 में important है कई बार पूछ ले आता है education system में काफी बड़ा role play किया गया इनके दोरा और जो काफी controversial reason राइन का हो था कि हिंदी को compulsory कर देख तमिलाडू के school में जिसके चलते काफी protest हुआ और इनको अपनी post से जो है वो resign भी देना पड़ गया इसी के चलते हैं हाँ पर यह काफी अच्छे से support करते थे free market को economic को ताकि अच्छे support किया सके और वरना system जो है उसको society में basically यह चाते थे कि reintroduce किया जाए ठीक है जो वरना system होता है ठीक है अब लोगों देखाना है कि एक सत्रिय होगे यहाँ पर ब्रहमन होगे तो वो सारी बाते फिर से उसको reintroduce के जाए पर different form में ताकि यहाँ पर एक तरीक से बात यह believe करते थे कि एक religion जो है for society वो काफी important है हर एक person के लिए यह आगे चलकर home जो affair minister भी हाँ पर बने जब यहाँ पर after the death of जो हाँ पर सरदार बला भाई पर टेल जी की जब death होगी 1950 में तो उसके बाद में हाँ पर home minister भी बने 1959 में resign कर देगा इंडियन नैसर कोंग्रेस से और इनके द्वारा यहाँ पर स्वितरता पार्टी जो है वो form की गई तो यह कुछ basic information मेंने इसलिए डिटेलर बता दी है क्योंकि आगे भी आप लोगों से पुछे जाता है और important personality जो है वो आप लोगे syllabus का भी एक part है तो कोई confusion आप लोगों नहीं होना चाहिए तो lecture कैसा लगता है और उसको जुरूर बताया को आप लोग उसको like करकर support कर सकते हैं आप लोग lecture को जादे से जादा है जो है उसको ताकि यह पता चलता रहे यह lecture कैसा है यह काम आप लोग जुरूर कीजे ठीक है तो कि जो भी हाँ पर इसके उपर जो परतिबन चल रहे है वो थोड़े कम हो जाए ठीक है आगे बात करें हाँ पर युनिवर्सल हैथ कवरेज के बारे में हम लोगों ने काफी डिटेल में जाना मैंने आप लोग को डिटेल में समझा जा लेकर कभी नहीं होना चाहिए डिवजन करते रहे यहाँ बाग की सारी चीजे मेरे उपर छोड़ दिजे ठीक है मैं होना टैंसर निलना करेंट अ प्योर जी लिए आगे बात करते है यहाँ पर यह हम लोग ने एक बेसिकली बात की किसके बारे में वोलकेनो के बारे में, क्या होता है वोलकेनो वो सारी बाते समझी, exact location कहाँ पर है map में मैंने सारी चीज़े आप लोग यहाँ पर दिखाई और इसी के साथ में, मैंने हाँ पर दो चीज़े और कवर की, specific जो belt होती है उसी के साथ में, यहाँ पर जो alpide belt है, उसके बारे मैंने आप लोगों से बात की तो यह important topic हम लोगों ने cover किया इसी के साथ में, हम लोगों ने हाँ पर Ukraine वाला मुद्दा काफि देखा, यह आज कही news paper में था, इसलिए मैंने इसको आप लोगो ढग से बताया और Ukraine को मैप में भी हम लोगों ने देखा जो black sea को देखा, sea of azok कहाँ पर है क्या क्या चीज़े है, पूरा डिटेल में बताया बुलुचिस्तान वाला मुद्दा था काफि डेटेल में हम लोग ने हाँ पर इसको देखा क्या क्या location है और इंडिया की catch stand है और यहाँ पर इसकी stick या थोड़ी सी, वो भी हम लोग ने हाँ पर समझी और सीराज गोपाल चारी जी के बारे में मैंने आप लोगों से डेटेल में बात देखे, ठीक है तो कोई confusion आप लोगों नहीं होना चाहिए अदर भुकम यह बताना था RTS यहाँ पर है यह आप लोगों को बताना है ठीक है? यह एक topic आप लोगो बच गया है कल कवर करने हैं क्योंकि काफी ज़्यदा हो गया इसको मैं कल बता दूगा यह पुरा संधाई corporation और्गेंशन का topic था टेंसर मतले ना कल कवर करेंगे सब्सक्राइब क्योंकि ज़्यादे लंगी वीडियो होगी उलड़ी तो एक घंटे के अंदर रखते हैं तो न्यूस्पेपर यहाँ पर है यह हम इंडिया के बारें बताना है सिराज गोपाल जारी जी के बारें बाते की तो इसके बारें बताना एक थीम क्या थी यह बताना था मूजिंस्गеबारे बात की हाँ पर एक तरीके से अंबालग अंदर एक मूजिंग है कहां पर किस राज़े के अंदर में जहां पर बोला गया ठरल सत्थाओं की करांवरां थी फर्स्ट वार उफ इंडिपेंडेंस किसने इसको बोला था इसके साथ में अलहबाद जो यहां पर दरबार इन अलहबाद इसके बारे बताना था कौन थे यहां पर बिसिकली वाइसर है दोनों लेक्चर का मिलाकर कंपाइंड यह बिसिकली क्विश्ट था आप लोगा जो कि आप लोगा फ्राइडे और सेटर्डे में आए था तो दोनों का कमाएं क्विश्ट है क्योंकि बहुत सारे आर्टिकल्स में में मेरे कवर किया थे तो सस्टेनेबल मौंटें ट्यूरिज बेसिकली गवर्नर बेसिकली गवर्नर बोल सकते हैं आप लोग यहां पर ठीक है वह स्राइब सोरी इसकी बीजबीज बाते रहे थे नैसले ईमें राइट कमिशन जो है वह यहां पर पशुत करता है डेटा उत्तर परदेश के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगा 40% क यहां पर सर्विसीज देता है इसी के साथ में अर्बन अमेनिटीज इन रूरर एडिया यह एपी जब दूर क्लांसर के द्वारा एक कॉंसेट दिया गया था तो यह था टोटल आज का डिसकसन तो कैसा लगा जुरू बताएगा अगर कोई भी कन्फिजन हो तो बताएगा और पीडियाप जाकर टेलिग्राम से डाउनलोड करें यहां पर आप लोग कनेट भी रह सकते हैं बाकी मोरनी में मिलता हूँ एक्ज़क्ट साड़े 6 बज़े आप लोग तयार है ना मोरनी में कोपी और पहन लेकर सुबह उठा करो जल्दी हाँ बहुत सारे बच्चे बोल चोड़ी से लाइफ एंज्यो करार मिलता हूँ नेक लेक्चर में तब तक के लिए जैहिन